दोस्तो पेटियम से रिलेटेट बहुत बड़ा अपडेट 31 जनवरी 2024 के अंदर लिकल कर आ रहा है जी हाँ 31 जनवरी 2024 आज है और आज के दिन ही पेटियम को बहुत बड़ा जटका लग चुका है जी हाँ जितने भी गिराहक पेटियम का सेविंग अकाउंट यूज कर रहे है उनको ये वीडियो पूरा देखना है इसकिप नहीं करना है क्योंकि पेटियम पेटियम पेवन बैंक के ऊपर आर बियाई ने 2024 के अंदर यानि के 31 जनवरी आज के दिन बहुत बड़ी रोक लगा दी है जितने भी पुराने अकाउंट है वो भी यहाँ पर रोक लग चुकी अब मैं आपको पूरी ख़बर बताता हूँ क्या आखिर मामला है क्या तो मैं यहाँ पर आगिया हूँ पेटियम यानि के आर बियाई की आफिशियल वेब साइट पर यहाँ यहाँ पर ही आखिरकार एक यहाँ पर प्रेस रिलीज हुआ है 31 जनमरी 2024 के अंदर जहां जिसने तहल का मचा दिया है यहाँ पर सभी ग्राहकों के लिए जी यहाँ यहाँ पर आप पढ़ लीजिए भारतिये रिजर्व बैंक ने बैंकिंग अधिनियम यानि के 1949 की धारा 35 ए के तहत अपनी शक्तियों का प्रियोग करते हुए पेटियम पेटियम बैंक लिमिटेड यानि क पी पी बी एलिया बैंक को नए ग्राहक को शामिल करने से रोकने का निर्देश दिया था ततकाल प्रभाव उस पे हो चुका है वयापक सिस्टम ऑडिट रिपोर्ट और बाहरी ऑडिटरों के बाद की अनुपालन यानि के अनुपालन सत्यापन सत्यापन रिपोर्ट ने ब बश शकता हुई है जी हाँ यहां यहां पर जो रोक लगाई है यानि कि जो अक्षन लिया गया है इसके यहां पर उन्हπά हिन Dir पूरी रिकोर्ट पढ़ते बता रहा हूं तदानसार बैंकिंग वाधीनियम यानि के उनिस सो औरन्चास की धारा पैंतित एक तहत अपनी शक्तियों और उसके संबंद में इसे समक्ष करने वाली अन्य सभी शक्तियों का परियोग करते हुए भारती रिजरुन ने आज पीप काज कैश बैक या रिफन्ड के अलावा किसी भी जमा या क्रेडिट लेंदेन या टॉप अप की अनुमती नहीं दी जाएगी यानि के 29 परवरी तक यह सभी काम जो हो सकते हैं लेकिन उसके बाद यहां पर बंद हो जाएंगे जिसे कभी भी क्रेडिट किया जा सकता है इसक जिनका उप्लब्ज 6 राथी तक भीना किसी पर्तिबध के दी जानी है आगर आपका यहां पर पेटियम पेवेंड लेक के अंदर सैनका आंन हमे प्येंद बाया तो 29 परवरे तक उन्हें छूट है वो उद आ सकते हैं ट्रांजफर कर सकते हैं रिचार्ज बगरा जो भी उससे करना चाहें कर सकते हैं भी उसे चूट है 29 फरवरी के बाद वो बैलन्स बंद होगा खतम होगा उड़ा दिया जाएगा या खतम हो जाएगा उसके उपर डैडलाइन आगे आएगी अभी यहाँ पर 29 फरवरी तक आपको यहाँ पर जितना भी आपका शेज बैलन्स है उसे निकाल लेना है मैं नीचे आपको पढ़के दिखाता हूँ 29 फरवरी 2024 के बाद उपर में उपल उलेखित सेवाओं के अलावा कोई अन्य बैंकिंग सेवा है जैसे फंड ट्रांसफर आई पी एस आई एम पी एस इत्यादी जैसी सेवाओं के नाम की प्रकरती के बावजूद बी बी पी ओ यू और यू पी आई स्वीधा बैंक द्वारा प्रदान नहीं की जानी है यानि के यहाँ पर इस पे भी रोक लग गई है यू पी आई वगारा भी यहाँ पर यूज नहीं होगा यानि के 197 Communication Limited और PTM Payment Bank Services Limited के नोडल खातों को जल से जल किसी भी इस्थती में 29 फरवरी 2024 से पहले समाप्त किया जाना है यानि के समाप्त करना है 29 फरवरी 2000 से पहले सभी पाइपलाइम लेंदेन और नोडल खातों का निप्टान 29 फरवरी 2024 को या उससे पहले शुरू किये गए सभी लेंदेन में के संबन में 15 मार्ट 2024 तक पूरा किया जाएगा और इसके बाद किसी और लेंदेन की अनुमती नहीं दी जाएगी यानि के 15 मार्ट तक यहां पर सभी निप्टान करने को कहा दिया गया है पेटियम् प्रिवर्ड वैंक को तो यहां पर बहुत बड़ा अपडेट है जैसे कि मैं आपको बता दिया कि यहां पर जिनके बैलन्स पड़े हैं जिनके इनके आप खातेयों के अंदर यहां पर रा